तो हेलो मैं दोस्तों, मैं आपके लिए वो डीमन स्लेयर से रिलेटिव एक वीडियो लेके आशा करता हूँ वीडियो को पसंद आई हो। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो कम करने बाद ही सब्सक्राइब, वीडियो अच्छी लगे तभी सब्सक्राइब करना, फिर से कहता हूँ वीडियो अच्छी लगे तभी सब्सक्राइब करना। तो वो स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना किसी टाइम गवाए। तो हेलो मेरे दोस्तों, फाइनली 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 मैं आपके लिए वो डीमन स्लेयर का सीजन 3 chapter 98 लेके आशा करता हूँ वीडियो को पसंद आई हो। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो कम करने बाद ही सब्सक्राइब, वीडियो अच्छी लगे तभी सब्सक्राइब करना। तो यार देखो, इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं, कवर करने वाले हैं भाई डीमन स्लेयर का सीजन 3 98 चैप्टर, जिसके बाद अगर वीडियो अच्छी चली तो आगे भी चलाते रहेंगे। तो 3 आने वाले हैं चैप्टर लगातार, तो यार इंतज़ार करना और आते रहेंगे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना किसी टाइम गवाए। Demon Slayer season 3 chapter 98 की स्टार्टिंग में हम लोग को दिखाया जाता है अपर रैंक की डीमंस की मतलब छोटी छोटी सी झलक, जहाँ पे हम लोग को भाई साहब बहुत ज़्यादा ही डीमन यानी 5 डीमन दिखाए जाते हैं जो कि अपर रैंक के होते हैं। सीन शिफ्ट होता है और हम लोग को दिखाया जाता है नकीम, यानी एक ऐसे मतलब ये अपर रैंक में से एक है जो कि एक औरत होती है। और आगे आपको पता चल जाएगा, पिछली सीजन में शायद इसका हम लोग को दिखाया गया था, जहाँ पे हमको दिखाया जाता है कि एक और डीमन उसके सामने खड़ा होता है और इसका नाम होता है भाई Akaza. सीन शिफ्ट होता है, हम लोग को दिखाया जाता है एक फ्लावर पॉट को, जिसमें से आवाज़ आती है और कहता है, हे क्या ये लॉर्ड Akaza है? और तभी वहाँ पे जाता है वह जो Akaza होता है डीमन, वो रुक जाता है। और तभी हम लोग को दिखाया जाता है उस फ्लावर पॉट से एक डीमन निकलता है जो कि होता है गयोको। तो भाई ये अपर रैंक 5 का डीमन है जो कि शायद हम लोग को इसी सीज़न में दिखाएगा, क्योंकि भाई सीज़न 2 सीज़न 1 में कहीं नहीं दिखाया गया था, खाली Akaza को छोड़ के। जिसके बाद वो बाहर निकलता है और कहता है,
मुझे देख के खुशी हुई कि आप ठीक हैं। 90 साल हो गए हैं, मुझे लगा था कि आप मर चुके हैं, पर मेरी अब छाती ठीक है तो अब मैं ढंग से काम कर सकता हूँ।
और भाई साहब उसकी शक्ल देखने के बाद हम लोग को पता चलता है कि भाई उसकी मतलब फेस ही साला खिचड़ी है बे। सीन शिफ्ट होता है, हम लोग को दिखाया जाता है एक और अपर रैंक डीमन को। ये होता है अपर रैंक 4 जिसका नाम होता है हानतेंगु। और वो कहता है,
इतना भयानक है, ये कैसे हो रहा है? उस टाइम जब हम गयोको से मिले थे तो हम लोग ज़्यादा थे। 113 साल हो गए हैं उस बात को। वो डीमन जो कभी नहीं मरते थे, वो डीमन जो कभी नहीं मरते थे, अब वो मरते जा रहे हैं। कितना भयानक है ये।
और फाइनली हम लोग उसके नीचे दिखाया जाता है अपर रैंक 4 और भाई जो कि मैंने आपको उसका नाम बताया। और ये सुनने के बाद हमारा Akaza बोलता है, हे बीवा महिला, क्या लॉर्ड Akaza यहाँ पे हैं, बता सकती हो? और भाई सब इसके नाम सुनने के बाद मेरे को ये तो पता चल गया कि भाई ये एक औरत है, मगर फेस कुछ मिलता जुलता नहीं है। सीन शिफ्ट होता है, हम लोग को दिखाया जाता है एक और डीमन को जो कि हम लोग को सबसे पहले दिखाई गई थी। ये होती है अपर रैंक 4 की डीमन जिसका नाम होता है नाकीमे। और वो कहती है वो अभी तक की नहीं आए हैं। और ये सुनने के बाद हमारा Akaza कहता है, तो अपर रैंक फर्स्ट कहाँ है, वो अभी तक की मरा नहीं है तो उसे होना चाहिए। जिसके बाद अपर रैंक सेकंड आ जाता है जिसका नाम होता है डोमा। तो भाई साहब इस बंदे का नाम बहुत ही अजीब था, लेकिन क्या ही बोला जाए। और वो कहता है,
रुको ज़रा, लॉर्ड Akaza, क्या तुम्हें मेरी फिर ख्याल नहीं आता? तुम्हें सबका ख्याल है, ज़रा मेरा भी तो ख्याल कर लिया करो।
और भाई साहब ये कहते हुए वो हंस रहा होता है। और भाई साहब क्या ही बोला जाए, बड़ा अजीब बंदा है। और कहता है आगे,
निश्चित रूप से मुझे तुम सबकी चिंता होती है, तुम लोग मेरे साथ ही जो ठहरे, अगर इसी के लिए तो मैं तुम लोगों के बिना नहीं रह सकता अगर तुम लोग मर गए है।
और ये कहते हुए भाई साहब वो Akaza के कंधे पर हाथ भी रख देता है और भाई साहब उसकी आंखों में भी ताड़ रहा होता है। मतलब क्या ही बोला जाए, लड़की समझ लिया क्या। देखो भाई फिर से सीन शिफ्ट होता है और हम लोग को दिखाया जाता है गयोको को, जो कि कह रहा होता है,
हे लॉर्ड डूमन, लॉर्ड डूमा आप कैसे हैं?
डूमा ये सुनने के बाद बोलता है,
हेलो गयोको, बहुत टाइम बाद मिले, क्या ये एक नया फ्लावर पॉट है? अच्छा है, मैंने एक औरत का सर काट के उस फूलदान में डाल दिया था जो तुमने मुझे घर सजाने के लिए दिया था।
और भाई साहब डोमा की हम लोग को रैंक दिखाई जाती है जो कि होता है अपर रैंक सेकंड। भाई साहब क्या ही बोला जाए, अभी तक की फर्स्ट रिवील नहीं हुआ तो आगे रिवील हो जाएगा। ये सुनने के बाद गयोको कहता है, यह इसलिए नहीं था सर, ये किसी और काम के लिए था। और तभी डोमा कहता है,
तुम मेरे पास ज़रूर आना फिर कभी।
और ये कह रहा होता है, वो हंस भी रहा होता है, लेकिन तभी Akaza बोलता है, हे हट जाओ। डोमा बोलता है,
क्या हुआ?
तभी Akaza Akaza बोलता है, अपना हाथ मुझसे दूर रखो वरना मैं इसे तोड़ दूंगा। और भाई साहब वो हंसते जा रहा होता है। और तभी हम लोग को दिखाया जाता है अगले सीन में कि भाई Akaza एक मुक्का जड़ देता है भाई तगड़ा ही, मतलब डोमा सेकंड रैंक का है और उसके भाई साहब पसीने छूट गए, मतलब मुंह से खून निकल आया। और हम लोग को दिखाया जाता है डोमा फिर भी सही होता और वो कहता है,
हाँ अच्छा मुक्का था, क्या तुम लॉर्ड Akaza से भी ज़्यादा ताकतवर हो?
तो भाई इसकी ये बातें सुनने के बाद आपको पता चल गया कोई ये बंदा कैसे डीमन है, मतलब बंदा तो है नहीं, डीमन है। चलो सीन शिफ्ट होता है और अगले सीन में हम लोग को दिखाया जाता है Akaza को, जो कि भाई साहब बहुत ज़्यादा ही गुस्से में होता है। और तभी वहाँ पे नाकिमे आती है जो कि कहती है,
अपर रैंक को पहले ही बुला लिया गया था, वो पूरे टाइम से वहीं बैठा था।
और ये सुनने के बाद भाई साहब Akaza शौक हो जाता है। और हम लोगों को दिखाया जाता है Akaza नीचे देखता है तो वहाँ पर अपर रैंक फर्स्ट बैठा होता है, जो कि आराम से बैठा होता है एक समुराई के रूप में। और हम लोग को दिखाया जाता है अगले सीन में अपर रैंक फर्स्ट को, जिसका नाम होता है कोकुशिबो। तो भाई साहब बहुत अच्छा नाम है, मतलब फर्स्ट रैंक के लिए हिसाब से तो। और वो कहता है, मैं यही हूँ, लॉर्ड Muzan आ गए हैं,
तो सब लोग अपनी जगह पर चले जाओ।
और भाई साहब हम लोग को दिखाया जाता है उसकी फेस रिवील अभी नहीं किया गया, तो लास्ट चैप्टर में शायद कर देंगे, मतलब थोड़े चैप्टर में जाके सीन शिफ्ट होता है। और फिर हम लोग को दिखाया जाता है Akaza को, जो कि भाई साहब पूरी तरह से सौ हो जाता है क्योंकि Muzan वहीं पे था। Muzan मतलब छत पे क्या कर रहा है यार, मतलब स्पाइडरमैन के रूप में भाई ऊपर ही होता है। ये सब कुछ देख के भाई हम लोग चौंक जाते हैं, लेकिन फर्स्ट टाइम को ये सबसे पहले पता होता है। सीन शिफ्ट होता है और अगले सीन में हम लोग को दिखाया था Muzan जो कि एक्सपेरिमेंट कर रहा होता है। वो कहता है
ग्योतारो मर चुका है और किज़ू की रैंक इनकम्प्लीट है, तो वो आगे नहीं जा सकता।
तो जैसे कि लोग जानते हो कि भाई सीज़न हम लोगों ने टू देखा था, हम लोगों ने Demon Slayer का, जिसमें हम लोग को देखा था ग्योतारो और डाकी, जो कि भाई सब सिक्स रैंक पे आते हैं अपर रैंक में, वो लोग मर चुके थे। तो इसी के बारे में इसमें बात हो रही थी, जो कि भाई साहब आप लोगों को पता ही होगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। अगले सीन में दिखाया जाता है डोमा को, जो कि Muzan को देखते हुए कह रहा होता है,
क्या ये सच में हो सकता है? मुझे माफ़ करना लॉर्ड Muzan, मैं क्या करूँ इसके लिए? मैं ग्योतारो को वापस तो नहीं ला सकता है, या मैं कुछ और करूँ, अपनी आंखों की पुतली बाहर निकाल दूँ, या फिर कुछ और? बताइए Muzan जी, मैं क्या करूँ?
और भाई साहब यही कहते हुए मतलब ऊपर देख रहा होता है। अगले सीन में दिखाया जाता है Muzan को, जो कि कह रहा होता है,
नहीं बेवकूफ़, इसकी कोई ज़रूरत नहीं, मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं। मुझे लग ही रहा था ग्योतारो हार जाएगा, क्योंकि मुझे लग ही रहा था डाकी एक परेशानी है, क्योंकि वो कमज़ोर है। अगर ग्योतारो शुरुआत से ही लड़ाई करता रहता तो आज वो जीत जाता। उसे जहर देने के बाद लड़ना नहीं चाहिए था। खैर कोई बात नहीं, इसकी अब कोई ज़रूरत नहीं सोचने के बारे में।
तो मैं आपको थोड़ी सी डिटेल दे दूँ इस चैप्टर के बारे में कि भाई हमारे जब सेकंड सीज़न में हम लोग को दिखाया था साउंड हाशिरा जब लड़ रहा था ग्योतारो के साथ, तो ग्योतारो ने उसे पॉइजन कर दिया था, लेकिन उसके बावजूद भी ग्योतारो उससे लड़ रहा था, उसका हाथ काटने के बावजूद भी। तो यही वो सबसे बड़ी गलती थी जिसकी वजह से हमारा Muzan गुस्सा हो रहा है। तो आगे बढ़ते हैं। हम लोग को दिखाया जाता है Muzan को अगले सीन में, जो कि कह रहा होता है,
तुम सब लोग इसी लायक हो, तुम लोग अपर रैंक होने के बावजूद भी मुझे तुम लोगों से कोई उम्मीद नहीं। तुम लोग ऐसे ही गिरते रहोगे, तुम लोग ऐसे ही मरते रहोगे। तुम्हारे पास बॉडी ह्यूमन पार्ट है, वैसे भी मुझे तुम लोगों से कोई उम्मीद नहीं, तो तुम लोग कुछ भी करो।
डोमा को दिखाया जाता है, जो कि ये बात सुनने के बाद भाई डिसअपॉइंटेड होता है और वो कहता है,
आप फिर नाराज हो गए लॉर्ड Muzan, क्या मैं आपकी उम्मीदों पर खरा नहीं उतरा?
और ये सुनते ही भाई हमारा Muzan कहता है,
तुम लोगों ने उबुशिकी फैमिली को ख़त्म नहीं किया, उन्हें उनकी कब्र में नहीं पहुंचाया बेवकूफ़ हो। और तुम ब्लू स्पाइडर को भी अभी तक की नहीं ढूंढ पाए इतने सालों में।
मैं नहीं जानता कि मैं तुम लोगों को ज़िंदा क्यों छोड़ता हूँ, ये मेरी सबसे बड़ी भूल है।
और भाई साहब यही कहते हुए Muzan बहुत ज़्यादा ही गुस्सा हो रहा होता और लोगों पे मतलब क्या ही बोला जाए, सब लोगों पे गुस्सा हो रहा था। और ये सब कुछ देखने के बाद सारे बंदे झुक जाते हैं, मतलब सारे बंदे समझ चुके होते हैं कि भाई Muzan गुस्से में है तो भाई अब किसी ना किसी का बैंड बजने वाला है, इसलिए सब लोग झुक जाते हैं। और सब लोग बोलते हैं
मुझे माफ़ कीजिएगा,
मुझे माफ़ कीजिएगा। अब जहाँ तक कि हमारा Akaza भी झुक जाता है। और अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि भाई साहब कोकू, तो भाई मैं फर्स्ट रैंक को भाई साहब शॉर्टकट फॉर्म दूंगा, तो यार तुम लोग समझ जाना। तो हम लोग को फर्स्ट रैंक को जो कि कह रहा होता है
मेरे पास कोई बहाना नहीं है इसे छुपाने को। उबुशिकी ने अपनी पूरी स्किल छुपा रखी थी, उस फैमिली ने अपनी पूरी तरह से स्किल छुपा रखी थी, जिसकी वजह से वो हम लोग को दिखाई नहीं दी।
ये सुनने के बाद डूमा बोलता है
मैं जासूसी में अच्छा हूँ जो तो मैं यही कर सकता हूँ।
तो भाई साहब हम लोग को अगले सीन में हम लोग दिखाया जाता है गयोको को, जो कि भाई साहब फ्लावर पॉट में अभी भी होता है, वो कहता है
लॉर्ड Muzan मैं सबसे अलग हूँ, मेरे पास एक जानकारी है जो कि आपके एक कदम आगे बढ़ाएगी आपकी आशाओं की तरफ।
और यही कहते हुए वो थोड़ा आगे बढ़ रहा होता है, मतलब उसकी बॉडी थोड़ी रीजनरेट हो रही होती है और उसके मुंह में होती है एक आंख जिस पे फाइव लिखा होगा शायद। सीन शिफ्ट होता है। अगले सीन में हम लोग को जाता है Muzan को, जो कि कह रहा होता है
मुझे बदलाव से नफरत है, खाने की तलाश में होने वाले परिवर्तन भावनाओं को बदलता है, अधिक परिवर्तन कमज़ोर और हिंसा को कारण बनता है। मैं इस अपरिवर्तन को कारण मानता हूँ, समझ गए तुम लोग।
और भाई साहब ये ऐसे कह रहा होता है कि गयोको अपने मतलब बोलता है
लॉर्ड Muzan मेरे सर पे पकड़े हुए हैं, मुझे अच्छा लग रहा है।
और भाई साहब Muzan ने उसके सर को पकड़ रखा था इसलिए इसको अच्छा लग रहा था, और शायद Muzan ने उसका सर उखाड़ लिया है शायद, क्योंकि खून निकल रहा है और यही कह रहा होता है वो। लेकिन अगले सीन में हम लोग को दिखाया जाता है कि भाई Muzan ने उसका सर फेंक दिया होता है, वो कहता है
एक अच्छा राज्य हमेशा परिवर्तन राज होता है जो कि कभी नहीं बदलता, समझ गए बेवकूफ़ों।
अगले सीन में हम लोग दिखाया जाता है कि Muzan पूरी तरह से गुस्सा में होता है, बौखलाया होता है और वो चिल्लाते हुए कह रहा होता है
113 साल हो चुके हैं, अब जाके एक अपर रैंक डीमन मरा है। मुझे ये निराशा का कारण बनता है, मुझे ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। अगली बार अगर कोई ऐसी न्यूज़ लेके आएगा तो वो खुशी से मत बताना, क्योंकि तुम लोग दुखी होकर बताना, डर के बताना, क्योंकि अगली मौत तुम्हारी ना हो जाए, बेवकूफ़ हो।
और भाई साहब यही कहते हुए Muzan उसका मतलब गयोको का भाई चेहरा नीचे फेंकता है और भाई साहब फाइनली उसका चेहरा नीचे गिरता है आके। और मुझे पता नहीं लग रहा कि भाई Muzan ने उसका चेहरा निकाला तो निकाला कैसे, मतलब आखिरकार क्यों, वाई वाई दादा वाई। और वो आगे कहता है
सबसे अब से तुम लोग और भी दुखी रहोगे, क्योंकि ऐसा लगता है कि तुम लोग अपर रैंक होने के कारण बहुत ही आलसी हो गए। तुम लोग इंसानों की तरह दयालु होते जा रहे हो और शायद तुम इसी कारण मारे जाओगे। तुम मेरे गुलाम हो, बेवकूफ़ हो।
सीन शिफ्ट होता है। फिर Muzan कहता है ठंडे दिमाग से, गयोको जब पूरी जानकारी मिल जाए तुम्हें उसको कंफर्म करने के लिए हेथेंगु के साथ जाया करो, समझ गए? और भाई साहब हम लोग को दिखाया जाता है गयो को, जो कि वैसे इसका ब्लड पूरी तरह से नीचे होता है और वो नीचे गिर चुका होता है। और हेतेंगु ये सुनने के बाद बोलती है, जैसी आपकी मर्ज़ी, जैसी आपकी इच्छा, मैं ऐसा करूँगी। और हम लोग को दिखाया जाता है गयोको को, जो कि कह रहा था मन में, अगर खबर अच्छी नहीं हुई तो हम लोग क्या करेंगे। और तभी वहाँ पे आ जाता है डोमा, जो कि कहता है गयोको से, लॉर्ड गयोको, लॉर्ड गयोको। सीन शिफ्ट होता है। अगले सीन में दिखाया जाता है डोमा को, जो कि पूरी बात कर रहा होता है और कहता है, क्या जानकारी है, क्या जानकारी की बात है, मुझे भी बताओ प्लीज़, मुझे भी बताओ ना।
और
और तभी हम लोग को दिखाया जाता है जो कि कहता है गयोको, ऐसा कोई बात नहीं है, तुम जा सकते हो, तुम्हारे काम की बात नहीं है ये। और तभी वो आगे कहता है डोमा,
तो तुम मुझे नहीं बताना चाहते, प्लीज़ मुझे बता दो, मैं तुम्हारे सामने भीख मांगता हूँ।
और फाइनली अगले सीन में हम लोग देखते हैं कि भाई साहब उसके पीछे से Akaza आ जाते हैं, जो कि उसके सर पे मुक्का मारता है, उसका आधा सर फट जाता है और चला जाता है कहीं और, मतलब आधा सर उड़ के ही चला गया। और Akaza कहता है, क्या Muzan ने तुमसे कहा था,
क्या Muzan ने तुमसे कहा था इसके बीच में इंटरफेयर करने को, बेवकूफ़? भाड़ में जाओ बेवकूफ़।
तो यार यहीं पे ख़त्म करते हैं Demon Slayer Season 3 chapter 98 यहीं पे ख़त्म। आशा करता हूँ यार वीडियो को पसंद आई, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, वीडियो कम करना, बाद ही सब्सक्राइब, वीडियो अच्छी लगे तभी सब्सक्राइब करना, फिर से कहता हूँ वीडियो अच्छी लगे तभी सब्सक्राइब करना। तो यार अगर तुम लोग नए व्यूवर्स हो तो अगर तुम लोग को यार Letter From Keisuke Baji देखनी है तो भाई जाओ मेरे चैनल पर चेक करो, आपको Letter From Keisuke Baji के सारे चैप्टर वहीं पर मिल जाएंगे। तो बाय बाय, मिलते हैं नई वीडियो में जो सबसे अलग अलग मस्त। तो बाय बाय, डिस्क्रिप्शन चेक करना मत भूलना।